बिहार की गिया में फ़ल्गों महस्तप कालेक्टरम काउट खाटन महगत दुशित देले की कूल पती प्रोफेसर राध्येद्नर कर्नल सचीद सूरी राय मदन की शोर डॉक्टर कुसुम राय प्रोफेसर दॉक्टर की किनरायन पंडित राधन सी जुआव अंकी पस्थिती में किया गया इस मंच पर तुम्री गायन के कायकर्ण की शुरुवात की गया उसके बाद एक की बाद एक राशिक लोगों ने गीत गाकर लोगों को घंटी चुमाती रहे साथी तबला पर संगत कलकार पंडित रामकुमार मिश्र में जोरदार तबले पर ठाप देते रहे साथी बनारस घ्राने की पचलित व अपचलित बोलू को भी बाखुबी से बजाया जिस पर फूपतालिया दर्शकों में बजा कर कलकारों को उत्ताहित करते रहे साथी ग्यागराने की लोगों की फर्माईश को भी गाईकी ने सुना कर पूरा किया वही फल्गु महस्थब में मालीनी अवस्थी ने मीडिया को बताया कि देश के सभी बड़ी गुंजनों वाकलाकारों के तित अस्थल रहा है ग्यागराने की संगीत देश दुनिया में पहुंसती है और यहां किश्रोता भी बड़े राशिक होते हैं और देश दुनिया में मंच पर पैसे भी कमी नहीं लेकिन चाहत गया खिचलाती और ऐसी जगा ही गया है उन्हेंने कहा कि बड़ारस कोलकता घराना लखिलाओ और अन घरानों में गया की बंदिशे गया जाती है माईया रखि ने कहा कि मिट्टी में अपने विरासत गुंजलों में वहां की कलागारों को भी सीख लेना चाहिए तो ने कहा कि श्रोता भी बड़े रसिक हैं और मुझे लगता है पूरे इंदुस्तान क्या दुनिया भर में कहीं भी जाएं कलाकार तो मन्स की कमी नहीं नशाएद पैसे की कमी है लेकिन चाहाक और विद्वान श्रोताओं के सामने जो कलाकार उसके मन की एक इक्षा होती है कि उनके सामने सुनाएं इसलिए गया आकर के सुनाना और दिल जीतना ये एक हर कलाकार के साथ रहती है तो आदमे ने बहुत बहुत अच्छा लगा और मैंने अपनी गुरु से भी जो गया के बड़े विद्वान रामुजी उनकी प जिट्टी में जहां पर उन्होंने विरासत में अच्छे गुनी जनों को सुना हो वहां कि श्रोताओं में भी बड़े सुन्दर संस्कार होते हैं और बहुत सुन्दर पहले सबसे बात हुए कि मंदिर में कारिक्रम होता है और बिना किसी सरकारी उसके अपने आप लोग करत हैं ऐसे आयोजनों में तो मुझे लगता है कलाकारों को भी आगे बढ़ करके सायोग करना चाहिए बहुत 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 सुन्दर पहले कि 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 कि